दोस्तों, एक कॉमन क्वेश्चन पूछा जाने वाला कि सर NGO को क्लोज कैसे करें। आज मैं इस वीडियो के थ्रू आपको यही बताने वाला हूं कि क्या हम NGO को बनाने के बाद क्लोज कर सकते हैं और अगर क्लोज कर सकते हैं तो क्या प्रोविजंस हैं। दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि NGO तीन तरह की होती है और तीनों का जो क्लोजिंग प्रोसीजर है वो तीनों का ही अलग अलग। अगर कोई NGO तीन साल पुरानी है और वो प्रॉपरली इनकम टैक्स की रिटर्न प्रॉपर कंप्लाइंसेज हैं तो आपको बेचने की जरूरत नहीं है, वो दूसरे व्यक्ति उसे टेक ओवर कर लेते हैं, क्योंकि जितने भी फंडिंग होती है तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए होता है। फिर भी अगर आप उसे बेचना चाहते हैं तो बहुत सारे लोग कहते हैं सर हम इसे क्लोज करना चाहते हैं तो क्या प्रोसीजर है, क्या करते हैं। तो दोस्तों, क्या NGO close हो सकती है नहीं हो सकती, ये डिपेंड करता है, हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, ठीक है ना। ये डिपेंड करता है आपकी कैटेगरी कौन सी है। अगर आप socity को क्लोज करना चाहते हैं तो उसका एक अलग प्रोसीजर है, आप रेजुलेशन पास करेंगे। इसमें डिपेंड करता है कि आपने जो socity रजिस्टर कराई है वो कौन से एक्ट में कराई है, क्या आपने सेंट्रल एक्ट 1860 में कराई है या आपके स्टेट एक्ट जो है उसमें अप्लीकेबल है, क्योंकि स्टेट एक्ट के अलग प्रोविजन होंगे, सेंट्रल एक्ट के अलग प्रोविजन होंगे। लेकिन हाँ, socity को आप क्लोज करा सकते हैं। लंबा प्रोसीजर है, आपको बोर्ड रेजुलेशन पास करना पड़ेगा, मेंबरों का रेजुलेशन पास करना पड़ेगा, फिर उसमें यह भी देखना पड़ेगा कि कितने मेंबरों ने अपनी वोटिंग दी है, कितने मेंबरों ने नेगेटिव किया है, पॉजिटिव किया है। या दूसरा तरीका ये होता है कि अगर मेंबर वॉलंटरी वाइंडिंग अप ना करे, मेंबरों के द्वारा ना हो, तो क्या रजिस्ट्रार उसे कर सकता है। तो कुछ सिचुएशन ऐसी भी है कि रजिस्ट्रार ऑर्डर दे दे कि इसे socity को क्लोज किया जाएगा। क्लोज होने के बाद क्या प्रोसीजर है, क्या आपकी कंसिक्वेंसेज है, दैट इज सेपरेट थिंग, लेकिन हाँ आप socity को क्लोज कर सकते हैं। अब क्वेश्चन आता है trust का, क्या trust को भी हम क्लोज कर सकते हैं, चैरिटेबल trust को क्लोज कर सकते हैं? क्वेश्चन ये आता है। हाँ दोस्तों, कर सकते हैं, उसे भी हम क्लोज कर सकते हैं। बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं, लेकिन trust का जो क्लोज होगा वो आपको कोर्ट के ऑर्डर के द्वारा ही लिया जाएगा। एक अलग प्रोसीजर है, कोर्ट से ऑर्डर लिया जाएगा और उसमें जो असेट्स लायबिलिटी है उसका भी एक स्पेसिफिक ट्रीटमेंट किया जाएगा। इवन दैट उसके बाद ये डिपेंड करता है कि आपके पास और रजिस्ट्रेशन कौन से हैं, twelve A, T G, ten twenty three C, M S L, M S M A, NITI Aayog seventeen B, क्या रजिस्ट्रेशन है, सबको क्लोज करते हुए कैसे सरेंडर करना है, स्कूल चला रहे हैं, मेडिकल कॉलेज चला रहे हैं तो, लेकिन हाँ आप क्लोज कर सकते हैं एक प्रोसीजरल के तहत। अब आते हैं सेक्शन 8 कंपनी। सेक्शन 8 कंपनी का भी क्लोजिंग प्रोसीजर जितना मैंने आपको बताया था, सेक्शन 8 कंपनी एक बहुत वैल्यूएबल एक ऑर्गेनाइजेशन होता है, तो उसके जो क्लोजिंग प्रोविजन है वो थोड़े टिपिकल है। नॉर्मली आपको बताया जाएगा कि सेक्शन 8 कंपनी क्लोज नहीं हो सकती, लेकिन एक प्रोसीजर है कोर्ट में जिसमें आप ये सेक्शन एक थोड़ा सा लंबा है, थोड़ा टेक्निकल है, लेकिन आप उसे क्लोज कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपनी NGO को क्लोज करना चाहते हैं तो उसके अलग-अलग मेथड ये डिपेंड करते हैं कि आप कौन सी NGO चला रहे हैं, कौन सी कैटेगरी की चला रहे हैं, उस पर डिपेंड करता है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी, आपके लिए यूजफुल रही होगी। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। Thank you.